नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका The News Launcher के इस यूट्यूब मंच पर। दोस्तों, आज तारीख है 19 दिसंबर और 19 दिसंबर को आज सुबह जब हम आपसे मुखातिब हैं, आज दिन में सियासी गतिविधियों का केंद्र दिल्ली में रहना है और दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से नहीं, सत्ता पक्ष की तरफ से नहीं, सत्ता पक्ष की तरफ से तो महफिल लूटने की कोशिश कल की गई जब एक साथ थोक के भाव में बानवे सांसद सदन से निलंबित कर दिए गए। आज INDIA गठबंधन की जो दिल्ली में बैठक है उसमें बड़ा सवाल यह है कि क्या INDIA गठबंधन अपना कोई संयोजक चुनेगा? औपचारिक तौर पर INDIA गठबंधन का कोई संयोजक चुना जाएगा? बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने जब पटना से दिल्ली की फ्लाइट पकड़ी, फ्लाइट में उनके साथ शाहनवाज हुसैन और जीतन राम मांझी भी दिखे, दुआ सलाम भी हुई। लेकिन क्या ये दुआ सलाम विपक्षी दलों के बीच इतना है, इस स्तर पर यह दुआ सलाम की स्थिति है कि INDIA गठबंधन अपनी चौथी बैठक जब करने जा रहा हो तब वो एक संयोजक चुन पाए? अब सवाल सांसदों के थोक के भाव निलंबन तक निलंबन तक आ चुका है। अब सवाल लोकतंत्र को बचाने का आ चुका है। अब सवाल इस देश में आगामी लोकसभा चुनाव के बाद की परिस्थितियों का नहीं, चुनाव के पहले की परिस्थितियों का है। और अब सवाल उन तमाम मुद्दों का है जिन मुद्दों के आसरे जनता के बीच के अलग-अलग वर्ग, चाहे वो अग्निवीर को परमानेंट करने की मांग कर रहा, सेना में भर्ती के लिए तैयारी कर रहा नौजवान हो, चाहे वो वैकेंसी के लिए, सरकारी वैकेंसियों के लिए जद्दोजहद कर रहा दिल्ली, इलाहाबाद, कोटा, पटना में बैठा हुआ नौजवान हो, और चाहे न्याय की आस में भटक भटक रही इस देश की महिला पहलवान हो, चाहे इन सब के बीच में एमएसपी गारंटी यानी न्यूनतम समर्थन मूल्य की गारंटी मांग रहे किसान हो, चाहे ओल्ड पेंशन स्कीम की पुनर्बहाली की मांग कर रहे सरकारी कर्मचारी हो, और इन सब के बीच इस देश का वो तबका भी है जिस तबके को लेकर के गरीबी रेखा की परिभाषाएं गढ़ी जाती है। सरकार कहती है कि तेरह करोड़ से ज्यादा लोगों को गरीबी रेखा के दायरे से बाहर लाया गया, और यही सरकार खुद कहती है कि इस देश के इक्यासी करोड़ लोगों को सरकारी राशन यानी पांच किलो राशन की सरकारी इमदाद पर जिंदा रखने का काम मोदी सरकार ने किया है। कौन सा दावा सही है? ये दावा कि तेरह करोड़ लोग गरीबी रेखा से नीचे है और तेरह करोड़ के करीब लोग ही निकाल दिए गए कुछ सालों में, या ये दावा कि इक्यासी करोड़ लोग पांच किलो राशन की इमदाद पर जिंदा है? जाहिर सी बात है दोनों दावे सही नहीं हो सकते, कोई एक ही सही हो सकता है। और जो सही है वो यही है कि वाकई इक्यासी करोड़ लोगों तक सरकारी राशन पहुंचाकर उनकी पेट पालने की गुंजाइश को बनाए रखा जा रहा है।
लेकिन पेट पालने की गुंजाइश इस देश में नागरिकों की बनाए रखना और लोकतंत्र में वोट बैंक को बचाए रखना, इन दोनों की सियासत के बीच जब सांप्रदायिकता की एंट्री हो, जब धर्म की एंट्री हो, जब मंडल की एंट्री हो, जब कमंडल की एंट्री हो, जब जाति की एंट्री हो, सांप्रदायिक नैरेटिव की एंट्री हो, तो इन सब के बीच जो सियासत दिखती है वो सियासत कहीं ना कहीं सत्ता बचाने और सत्ता गंवाने की दिखती है। तो एक तरफ सत्ता बचाने की बीजेपी की कवायद, गुजरात लॉबी की कवायद और इन सब के बीच में सत्ता हासिल करने की न्यूनतम साझा कार्यक्रम की 25 सालों तक उन्नीस सौ नवासी से 2014 तक इस देश में सरकार चला चुके, सफलतापूर्वक सरकार चला चुके इस देश के अलग-अलग राजनीतिक दल जो मौजूदा दौर में एक प्लेटफॉर्म पर है। हालांकि भारतीय जनता पार्टी भी उन 25 सालों में 6 सालों तक थी, लेकिन उसको छोड़कर तमाम दल जब इकट्ठे हैं तो सवाल यही है कि नरेंद्र मोदी के बरक्स चेहरा कौन होगा, और चेहरा यदि नहीं होगा तो गठबंधन चलाने वाला चेहरा कौन होगा? गठ-, सरकार का चेहरा तो बाद में भी चुना जाएगा, लेकिन गठबंधन का चेहरा कौन होगा? गठबंधन के संयोजक की जिम्मेदारी कौन संभालेगा? कांग्रेस पार्टी के अंदर से मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम लिया जा रहा है, जनता दल यूनाइटेड और क्षेत्रीय दलों की तरफ से Nitish Kumar का नाम लिया जा रहा है। शरद पवार और उद्धव ठाकरे की पार्टियों के लोग भी Nitish Kumar के चेहरे पर सहमत बताए जा रहे हैं। वामपंथी दल भी Nitish Kumar के चेहरे पर सहमत बताए जा रहे हैं। अरविंद केजरीवाल की आम आदमी पार्टी, जिसे आज ही दोबारा ईडी का प्रेम पत्र प्राप्त हुआ है, वो भी Nitish Kumar के नाम पर ही सहमत जताई जा रही है। तो सवाल ये उठता है कि क्या चौथी बैठक में भी INDIA गठबंधन भारतीय जनता पार्टी को यह मौका देगा कि वो INDIA गठबंधन को इंडी अलायंस ही कहते रहे और इंडी अलायंस कहकर ये न्योता देते रहे कि भारतीय जनता पार्टी को बीजेपी को बीजे पार्टी कहने के लिए विपक्ष मजबूर हो जाए, और इन सब के बीच में INDIA गठबंधन पर तंज करने का यह पूरा का पूरा मसला बरकरार भी रह जाए। इसी का निदान अशोका होटल में कल ढूंढने की कोशिश होगी। इसी का निदान जब तमाम अलग-अलग दलों के नेता, चाहे डीएमके हो, जेडीयू हो, आरजेडी हो, तृणमूल कांग्रेस हो, लेफ्ट फ्रंट हो, कांग्रेस पार्टी हो, कश्मीर की पार्टियां हो, आम आदमी पार्टी हो, पूर्वोत्तर के कुछ छोटी पार्टियां हो, सब जब एक साथ बैठेंगे, शिवसेना हो, एनसीपी हो, शरद पवार के गुट वाली एनसीपी और उद्धव ठाकरे के गुट वाली शिवसेना, जब ये तमाम दल इकट्ठे होंगे तब वहां सबसे बड़ा सवाल यही होगा। हेमंत सोरेन की पार्टी के प्रतिनिधि भी वहां इकट्ठे होंगे, तो सबसे बड़ा सवाल यही होगा कि आखिर इस गठबंधन का औपचारिक चेहरा संयोजक के रूप में कौन होगा। प्रधानमंत्री पद का चेहरा भले ही अभी ना चुना जाए, चुनना भी नहीं चाहिए, लेकिन संयोजक का चेहरा तो चुनना ही चाहिए। और इस बात से भी कोई इनकार नहीं कर सकता कि इस INDIA गठबंधन को एक साथ बिठाने की कवायद Nitish Kumar ने शुरू की और Nitish Kumar ने उस पहल को अंजाम तक पहुंचाया। वरना कौन सोच सकता था कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस एक मंच पर इकट्ठा हो जाएंगी? कौन सोच सकता था कि सीताराम येचुरी और ममता बनर्जी एक मंच पर होंगे? और कौन सोच सकता था कि कांग्रेस पार्टी के साथ कुछ ऐसे दल भी मंच साझा करने को तैयार होंगे जो कांग्रेस पार्टी को देखना तक पसंद नहीं करते? लेकिन एक तरफ भारतीय जनता पार्टी की सत्ता चलाने की कोशिश और सत्ता चलाने की कवायद के दरमियान लोकतांत्रिक तरीकों की अवहेलना की पूरी की पूरी पराकाष्ठा और इन सब के बीच कांग्रेस पार्टी के जनाधार का सिमटते जाना और सिमटते हुए जनाधार के बीच कांग्रेस पार्टी को तात्कालिक तौर पर क्षेत्रीय दलों के ऑक्सीजन की जरूरत, ये सारी चीजें जब एक साथ दिखेंगी तो कल INDIA गठबंधन की बैठक में पुरानी चीजों पर चर्चा हो या ना हो, इस बात पर क्षेत्रीय दल चर्चा जरूर करेंगे कि तीन राज्यों में तो कांग्रेस पार्टी अकेले लड़ी, तीनों राज्यों में कांग्रेस ही ताकतवर थी, तीनों में पिछली बार जीत भी हासिल की थी, लेकिन उन तीनों राज्यों में सत्ता क्यों नहीं मिली? कांग्रेस पार्टी के लोग भी जवाब देंगे कि जहां हमें तीसरे नंबर की पार्टी माना जा रहा था, छह महीने पहले तक तीसरे नंबर पर गिना जा रहा था, वहां हमने सत्ता हासिल करके दिखाई। वो भी तेलंगाना की बात करेंगे, लेकिन बात तेलंगाना की होगी और मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ की नहीं हो, यह संभव नहीं है। आज भारतीय जनता पार्टी वही ताकतवर है जहां भारतीय जनता पार्टी की लड़ाई कांग्रेस से है। उत्तर प्रदेश के एग्जाम्पल को छोड़ दें, दिल्ली के एग्जाम्पल को छोड़ दें, तो यूपी और दिल्ली को छोड़कर बीजेपी बनाम कांग्रेस जहां भी है, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, राजस्थान हो, छत्तीसगढ़ हो, हरियाणा हो, झारखंड में के कुछ इलाके हो, गुजरात हो, उत्तराखंड और हिमाचल का मामला हो, लोकसभा के मामले में भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस को लगातार मात दे रही है। तो स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम कहां है, मूलभूत दिक्कतें कहां है, ये सवाल कर INDIA गठबंधन के लोग एक बेहद सौहार्दपूर्ण माहौल में कांग्रेस पार्टी से पूछते हुए नजर आए, किसी को आश्चर्य नहीं होना चाहिए। ईवीएम पर भी सवाल होगा, ईवीएम को लेकर भी अलग-अलग तरह की बातें चल रही है। ईवीएम के सहारे चुनाव में जाने को विपक्षी दल तैयार है कि नहीं, इस पर भी चर्चा होगी। लेकिन जो सबसे बड़ा सवाल है वो यही है कि Nitish Kumar संयोजक औपचारिक तौर पर चुने जाएंगे या यह मामला आगे भी लटकेगा। Nitish Kumar नहीं तो आखिर कौन सा चेहरा संयोजक चुना जाएगा? Nitish Kumar मौजूदा दौर में सिर्फ एक राज्य के मुख्यमंत्री नहीं, बल्कि मंडल पार्ट टू के सबसे बड़े ध्वजवाहक नजर आ रहे हैं। जाति जनगणना की मांग हो, आरक्षण बढ़ाने की मांग हो, सरकारी नौकरियों का पिटारा खोलने की बा-, की बात हो, इन सारे पैरामीटर्स पर पूरे हिंदी भाषी भारत में आज किसी एक मुख्यमंत्री का डंका बज रहा है तो Nitish Kumar का बज रहा है। और Nitish Kumar के चेहरे के साथ जो यूएसपी जुड़ी है, निश्चित तौर पर एक लाइन खींचने की कोशिश जो नरेंद्र मोदी ने की है, वो लाइन यही है कि भ्रष्टाचार और परिवारवाद।
Nitish Kumar को परिवारवाद के खांचे में फिट नहीं किया जा सकता। तमाम आरोप दूसरे लोग लगा सकते हैं, आरोप राजनीति में लगने भी चाहिए, आरोपों से मुक्त कोई हो भी नहीं सकता, लेकिन भ्रष्टाचार और परिवारवाद के दो आरोप व्यक्तिगत तौर पर Nitish Kumar पर उनके विरोधी भी नहीं लगाते। बिहार जाते हैं अमित शाह, आजकल बहुत जा रहे हैं, वहां भी जाकर के भ्रष्टाचार और परिवारवाद का आरोप चस्पा वो नहीं कर पाते। ईडी अब तक Nitish Kumar के दरवाजे पर दस्तक देने की हिम्मत नहीं जुटा पाई है। तो ये सारे यूएसपी और ये सारी खूबियां निश्चित तौर पर वो एक क्रेडिबल चेहरा प्रदान करती है INDIA गठबंधन के पास, जहां नरेंद्र मोदी के पिछड़ा कार्ड का भी मुकाबला होता है, तो नरेंद्र मोदी के भ्रष्टाचार और परिवारवाद के नए चुनावी जुमलों का भी मुकाबला होता है। तो मुकाबले की लड़ाई में जब INDIA गठबंधन खड़ा है तो कल संयोजक का फैसला किस रूप में होगा, इस पर हमारी आपकी सबकी दिलचस्पी बनी रही है। और इस संयोजक ही ये तय करेगा, संयोजक का चेहरा ही ये तय करेगा कि यूपी से लेकर बिहार, बिहार तक, झारखंड से लेकर छत्तीसगढ़ तक और मध्य प्रदेश राजस्थान तक भी पिछड़ावाद की राजनीति, ओबीसी वर्ग की पॉलिटिक्स, ओबीसी वर्ग की सामाजिक चेतना, सोशल कॉन्शसनेस, ये मंडल के साय तले लोकसभा चुनाव में जाएगी या कमंडल के साय तले जाएगी। Nitish Kumar का चेहरा सामने नहीं रखने का मतलब यह हो सकता है कि पिछड़े वर्ग को भी एक वॉक ओवर देना कि वो राम मंदिर के मुद्दे के साथ चले जाए। लेकिन राम मंदिर के मुद्दे के बरक्स यदि जाति जनगणना और आरक्षण को खड़ा करना है तो चेहरा Nitish Kumar का लगाना होगा। लेकिन एक चेहरे पर कई चेहरे जो लोग लगा लेते हैं, सियासतदान लगा लेते हैं, क्या वो चेहरा INDIA गठबंधन भी लगाएगा? इन सब के जवाब के लिए कल शाम तक का इंतजार कीजिए। कल शाम में फिर आपके साथ उपस्थित होंगे। और कल शाम की बात छोड़िए, आज शाम का इंतजार कीजिए, आज शाम ही आपके सामने उपस्थित होंगे और बताएंगे कि क्या होगा। फिलहाल के लिए इतना ही, नमस्कार।